ये जो वीडियो की स्क्रीन पर आप देख रहे हैं ये करंज का वृक्ष है। ये चर्म रोगों का सफाया करता है और दांत मजबूत बनाता है और आंखें तेज बनाता है। ये करंज का वृक्ष आपको पूरे भारत में देखने को मिल जाएगा। इसका वृक्ष मध्यम आकार का और छायादार होता है। इस प्रकार की इसकी पत्तियां होती है, आप ध्यान से पहचान लीजिए। इस वृक्ष पर सफ़ेद रंग के गुच्छों में पुष्प लगते हैं और इसके बाद फली लगती है। इसका आकार भी अर्धचंद्र के समान होता है। हिंदी भाषा में इसे करंज, करंजवा, किरमाल और पापर के नामों से जाना जाता है। इसका अंग्रेजी नाम पोंगमा ऑयल ट्री और वैज्ञानिक नाम पोंगेमिया पिन्नाटा है। करंज का वृक्ष कई प्रकार की बीमारियों को दूर करता है। इसमें अनेक प्रकार के औषधीय गुण होते हैं। तो दोस्तों आइए जानते हैं कि करंज का उपयोग औषध कार्य में किस प्रकार से किया जाता है। सबसे पहले जानते हैं कि आंखों के लिए करंज का उपयोग किस प्रकार से कर सकते हैं। अगर आंखों में किसी भी प्रकार की समस्या होती है, आंख लाल हो जाती है या आंखों में दर्द रहता हो तो करंज के बीजों को लाए और इसका कल्क बनाए और दूध में पकाए। दूध जब ठंडा हो जाए तब छान कर उस दूध से आंखों को अच्छी तरह धोए। इस प्रकार आंखों को दो से तीन दिनों तक धोते रहने से आंखों की कई प्रकार की समस्याएं दूर होती है। दोस्तों दांतों के दर्द में भी करंज के वृक्ष का कोई जवाब नहीं है। दांतों को स्वस्थ और मजबूत बनाए रखने के लिए करंज की टहनी का रोजाना दातुन करें। इसकी टहनी का रोजाना दातुन करने से पायरिया नष्ट होता है, दांतों में होने वाला दर्द मिटता है और दांत मोती जैसे चमकीले बने रहते हैं। करंज का दातुन करने का एक और बड़ा फायदा है, ये अरुचि को खत्म करता है। इसका रोजाना दातुन करने से भोजन के प्रति रुचि बढ़ जाती है। दोस्तों अगर आपको करंज का दातुन रोजाना न मिल सके तो करंज के पूरे पंचाग, इसकी छाल, जड़, पत्तों सबको मिलाकर इसको साव में सुखाकर जलाकर राख बना ले। अब इस राख में नमक और फिटकरी मिलाकर पाउडर तैयार कर ले। इस पाउडर का रोजाना मंजन करने से भी दांत मजबूत बनते हैं और दांतों का दर्द मिट जाता है। अगर दांतों में से खून आ रहा हो या पायरिया हो तो ये भी नष्ट हो जाएगा। दोस्तों करंज के बीजों में से तेल निकाला जाता है। ये चर्म रोगों का खात्मा करता है। त्वचा पर अगर किसी भी प्रकार का संक्रमण हो जाता है, चाहे दाद खाज खुजली हो या फोड़े फुंसी हो, इसमें करंज का तेल रोजाना लगाने से जल्दी ही फायदा होता है और आराम हो जाता है। इसके बीजों से निकाला हुआ तेल ही कारगर होता है।